एफपीओ यानी Farmer Producer Organisation, ये स्कीम सीएससी में लगभग तीन से चार महीने से चल रहा है और इसका रजिस्ट्रेशन अभी भी लाइव है, अभी भी इसका रजिस्ट्रेशन हो रहा है। बहुत से वैली इस स्कीम में, इस सर्विस में रजिस्ट्रेशन करके इसका अच्छा खासा बेनिफिट उठाया है। तो इस वीडियो में FPO Scheme Kya hai, FPO scheme में कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, एफपीओ स्कीम से वैली को क्या बेनिफिट मिलेगा और एफपीओ स्कीम में वैली को कैसे काम करना होगा, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी मिलेगा। आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा और साथ ही हमारे इस चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक बैनर ओपन किया है, एफपीओ स्कीम का ये बैनर है। ये बैनर लगभग तीन से चार महीना पुराना है, लेकिन एफपीओ स्कीम के बारे में पूरा बेनिफिट, पूरी जानकारी इस बैनर में आपको मिल जाएगा। साथ ही आपको एफपीओ स्कीम में रजिस्ट्रेशन करके भी दिखाएंगे। तो पहले जान लेते हैं FPO Scheme है क्या। तो FPO Scheme कम से कम नौ किसान और एक वैली भाई मिलकर ये एफपीओ सेंटर ओपन कर सकते हैं, वो भी एक पंचायत में एक एफपीओ सेंटर ओपन होगा। और इस सेंटर में क्या काम होगा, तो आपके गांव में जितने भी किसान हैं वो जितने भी फसल उगाते हैं, उपज उगाते हैं, वो सारे फसल आप अपने एफपीओ सेंटर से खरीद सकते हैं और इस पर एफपीओ का लेबल लगाकर बेच सकते हैं। और ये सारे फसल बेचने के लिए आपको कहीं बाहर फैक्ट्री में ले जाकर बेचना नहीं होगा। ये सारे फसल ये जो एफपीओ सेंटर ओपन करके देगा वही आपसे ये सारे फसल खरीदेंगे। अब बात करते हैं कि इसमें वैली का क्या बेनिफिट रहेगा और नौ जो किसान भाई मिलकर ये सेंटर ओपन करेंगे तो इसमें उसका क्या बेनिफिट रहेगा। तो पहला तो बेनिफिट यही रहेगा कि अगर आप फसल के खरीदारी करते हैं तो इसमें भी आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलेगा ही। साथ ही आपके एफपीओ सेंटर से बहुत सारे काम और किसानों को खेती करने में जितने भी बीजों की ज़रूरत पड़ती है वो सारे बीज आप अपने एफपीओ सेंटर से भी बेच सकते हैं, जिसमें एफपीओ का लेबल लगा हुआ रहेगा और वो बीज आप एफपीओ सेंटर से बेचेंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं FPO benefit by CSC valley, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल एग्री इनपुट प्रोडक्ट्स। तो कृषि में जितने भी बीजों की ज़रूरत होती है वो सारे बीज आप बेच सकते हैं एफपीओ सेंटर से। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट लिंकेज, आप अपने प्रोडक्ट मार्केट में भी बेच सकते हैं। और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्री गवर्नमेंट सर्विस, कृषि से रिलेटेड जितने भी गवर्नमेंट सर्विस होते हैं वो सारे सर्विस आपके एफपीओ सेंटर से भी होंगे। साथ ही कस्टम हायरिंग सेंटर का भी बेनिफिट मिलेगा।
और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्री एडवाइजरी एंड सोल्यूशन का सर्विस आप प्रोवाइड करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनेंस इंश्योरेंस सर्विस भी आप प्रोवाइड करेंगे अपने किसानों के लिए। कृषि से रिलेटेड जितने भी फाइनेंस सर्विसेज होते हैं वो सारे सर्विसेज एफपीओ सेंटर से प्रोवाइड किए जाएंगे। और भी यहाँ पर नीचे ऑप्शन दिया गया है, ये सारे बेनिफिट सीएससी वैली को मिलेगा, साथ ही उन नौ किसान भाइयों को मिलेगा जो नौ किसान भाई मिलकर एफपीओ सेंटर ओपन करेंगे। साथ ही इसमें अगर आपका एफपीओ सेंटर ओपन हो जाता है तो इसके थ्रू आपको पंद्रह लाख रुपए तक का लोन मिलेगा और ये लोन आप लोगों को चुकाना नहीं पड़ेगा। इसका कुछ टर्म एंड कंडीशन होता है, उस टर्म एंड कंडीशन को अगर आप फॉलो करते हैं तो पंद्रह लाख का लोन आपका माफ हो जाएगा, वो भी सरकार के तरफ से। तो पंद्रह लाख तक का भी बेनिफिट मिल सकता है किसान एफपीओ सेंटर से। अब चलिए कोई भी सीएससी वैली और नौ किसान भाई मिलकर अगर एफपीओ सेंटर ओपन करना चाहता है तो वो कैसे इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो इसके लिए सीएससी ने बहुत ही पहले, लगभग तीन महीने पहले एक गूगल लिंक जारी किया था। इस लिंक के जरिए आप CSC FPO scheme में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये लिंक अभी भी एक्टिवेट है, ये भी लिंक अभी काम कर रहा है। तो ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए हम अभी इस लिंक को ओपन करके आप लोगों को कैसे रजिस्ट्रेशन करना है इसके बारे में दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं interested form for FPO formation, ये सीएससी के द्वारा जारी किया गया है। यहाँ से कोई भी वैली एफपीओ स्कीम के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले सीएससी वैली को अपना सीएससी आईडी डालना होगा। इसके बाद यहाँ पर वैली अपना नाम डालेंगे, फुल नेम, नीचे आएंगे यहाँ पर अपना कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे, यहाँ पर अपना ईमेल आईडी, नीचे यहाँ पर अपना विलेज का नाम, यहाँ पर ग्राम पंचायत का नाम, यहाँ पर ब्लॉक का नाम, नीचे यहाँ तहसील का नाम, इसके बाद यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम, यहाँ पर अपना स्टेट का नाम, अपने एरिया का पिन कोड। इसके बाद नीचे आएंगे are you farmer, जो भी वैली फार्मर है, किसानी करते हैं, खेती करते हैं तो वो यहाँ यस करेंगे। अगर वो खेती बाड़ी का काम नहीं करते हैं तो यहाँ नो पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे if yes land, क्या आपके पास ज़मीन है, अगर है तो वो कितने एकड़ में है वो यहाँ पर आप बताएंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर पूछा जा रहा है नंबर ऑफ इंटरेस्टेड फार्मर, तो यहाँ पर आपको बताना होगा कि एफपीओ स्कीम में कितने किसान भाई आपके साथ जुड़े हैं ये स्कीम, ये सेंटर ओपन करने के लिए। इसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका ये सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो जाता है। इसके बाद आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी मिलेगा।
एफपीओ ऑर्गेनाइजर से। वो जानकारी आप लोगों को तभी मिलेगा जब आपका ये रजिस्ट्रेशन एक्सेप्ट हो जाएगा। जैसे ही एक्सेप्ट हो जाएगा, आपके दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी से आपसे कांटेक्ट करके आपको एफपीओ स्कीम के बारे में कैसे ओपन करना है, क्या-क्या प्रोसीजर रहेगा आगे का, इसका कंप्लीट जानकारी एफपीओ ऑर्गेनाइजेशन से मिल जाता है। तो जिन जिन सीएससी वैली भाई ने एफपीओ स्कीम के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं वो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और इस सर्विस से सीएससी वैली भाइयों को अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत से सीएससी वैली भाइयों ने एफपीओ रजिस्ट्रेशन करके इसका अच्छा बेनिफिट उठाया है। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे इस चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे और भी आने वाले अपडेट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।